वेल्कम टो एक लब्या स्टडी पॉइंट और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास वेल्थ की हिस्टरी से जो आपका सेकंड चैप्टर है किंग्स, फार्मर्स और टाउंस इसके जो MCQ, वन लाइनर, शॉर्ट क्वेस्टन्स and long questions, जितने भी बनते हैं आपके board exam के लिए वो मैं आपको questions करवाने वाला हूँ, वीडियो को आप end तक देखेगा और ये वीडियो आपके board exam के लिए भी helpful है, आपके midterm exam के लिए भी equally helpful है तो आईए वीडियो को start करते हैं, सबसे पहले आपको बता दूँ कि if you have any query you can text me on instagram, मेरा username आप सभी के screens के सामने लिखा हुआ है and if you want to join our telegram group, जो username है वो आपके सामने है, class 12 ESP new group सर्च मार के आप telegram group से join हो सकते हैं, और अगर आप notes पढ़ना चाते हैं इस chapter के तो आपको हमारी website www.eklavyastudypoint.com को visit करना होगा और इसी chapter की easy explanation को देखने के लिए आपको इसी वीडियो के description में जाना है और वहाँ पे जाके आप देख माएंगे so सबसे पहला question है हमारे सामने, name the two sacrifices performed by kings during the Vedic time Vedic time पे कौन से sacrifices दो बहुत popular थे एक तो राजसुय यग्ये और दूसरा अश्वमेग यग्ये ठीक है राजसुय यग्ये को भी एक powerful ruler करवाता था अश्वमेग यग्ये में भी क्या होता था एक भाई horse होता था उसको छोड़ दिया जाता था वो जिस भी territory में जाता था काफी लंबा और चोड़ा एक strong structure होता था मेगालित बड़ा पत्थर यह हमें Central और South इंडिया में देखने को मिलता है 1st millennium BC में और यहाँ पर क्या होता है कि यह burials के उपर रखे जाते थे cover वगर रखे उपर इन्दा मौरेन इस्क्रिप्शन पीए दसी वर्ड इस यूज़ फूर विच किंग पीए दसी जो है वो अशोक के लिए यूज़ किया गया था वर्ड फूर्थ है composed Sanskrit text by ब्रामनास from 600 BC onwards were known as by which name सो धर्म सूत्र के नाम से जाने जाते थे यह text fifth question है who described the committee system in Moran administration so जो Megasthenes था ठीक है जो आया था मतलब एक यह Greek मतलब एक यह वो था ठीक है and यह Megasthenes जो है यह हमें बताता है कि किस तरीके से यहाँ पे committee system था how many subcommittee were found for the military activities military activities के लिए हमें ऐसा evidence मिलता है कि six committees, six subcommittees होती थी seventh question है how many major political centers in the Moran empire so पाँच जो है वो political centers important माने जाते हैं जिसमें से तक्षिला, उजजैनी, तोसली, सुवर्नगिरी ठीक है और पाटली पुतर जो की capital था so यह इसका answer हो जाएगा फिर अगला question है यह two sacrifices मैंने आपको बता दिया है मेगा लिथ भी आपको बता दिया है और who deciphered Ashokan inscriptions so James Princip ने इनको पढ़ाता inscriptions को which dynasty issued first gold coins so सबसे पहले कुशान जो dynasty है इन्होंने gold coins issue किये फिर who was गहपती गहपती कोन होता था घर का owner, घर का master या head of household इसको हम गहपती कहते थे फिर आगे है write any two sources of Morian history Morian history के two sources अर्थ शास्तर की कोटिल्या कोटिल्या की अर्थ शास्तर book जो है एंड अशोकन inscription है जैन literature बौद literature foreign accounts बहुत सारे हमारे पास ऐसे evidences हैं sources हैं 15th question है whoever धम महामात्र so जो धम महामात्र होते थे वो special officers होते थे इनको अशोक ने appoint किया था और इनको इसलिए appoint किया गया था ताकि ये धम के message को spread करें जादा से जादा फिर 16th question है whoever कुशाना so कुशान कोन थे ये काफी important dynasty है ancient India की क्योंकि इन्होंने first जो gold coins है वो issue किये थे 17th question है in which language and script Ashoka's scripts were written so ये जो है language अगर हम बात करें तो प्राकृत अरामाईक और ग्रीग language होती थी script की बात करें तो ब्राहमी script में अरामाईक script में खरोष्टी script में और ग्रीक script में हमें देखने को मिलते हैं जादा तर जो script मतलब जो inscriptions मिलते हैं 18th question है why is 6th century BCE often considered as a major turning point in Indian history ये जो time period था इसको major turning point क्यों कहा जाता है क्योंकि एक तो early states का emergence हुआ महाजनपताज का और जनपताज का cities और मतलब क्या है कि iron का use काफी बढ़ने लगा था इस time पे और coins का use होने लगा था नए religion आने लगे थे अब ठीक है ये तो one liner थे so list some of the problems faced by epigraphist जो epigraphist होते है हमारे जो inscriptions को पढ़ते हैं epics को पढ़ते हैं वो क्या है कि inscriptions को पढ़ने वाले लोगों को हम epigraphist कहते हैं sometimes the words are engraved very lightly बहुत बारी क्या होता है जो inscriptions के उपर words लिखे होते हैं सो काफी hard होता है उनको describe कर पाना technical limitations बहुत सारी होती है clarity बहुत बारी सही से नहीं मिल पाती काफी ज़्यादा जो inscriptions है वो undeciphered रह जाते हैं उनको पढ़ा नहीं जा सकता बहुत बारी वो भाही मतरब damage भी हो जाता है inscription और बहुत बारी गुपता रूलर्स की history को reconstruct करने के लिए जो sources हैं उसमें से literary sources सबसे पहले आते हैं हमारे फिर उसके बाद जो foreigners के descriptions है जैसे कि फायान बताते हैं हमें और प्रशस्ती बहुत सारी मिलती है जैसे हरी शेंड प्रशस्ती इन परियाग ठीक है अलाबाद pillar inscription पे जो है ठीक है यह हमें देखने को मिलती है and with the help of coins coins से हमें बहुत कुछ पता चलता है ठीक है बहुत सारे kings के बारे में and rulers के बारे में and inscription से हमें बहुत कुछ पता चलता है ठीक है with the help of inscriptions we come to know about many gupta rulers so यह हमारे कुछ important question है आगे बढ़ते हैं describe any five features of mahajanpata so mahajanpata जो होते थे वो वहाँ पे जो king होते थे उसको rule करते थे कुछ-कुछ mahajanpata को gun और sung भी rule करते थे जहाँ पे एक से ज़्यादा लोग मिलकर वहाँ पे rule करते थे fortified इनकी capital होते थी जो भी mahajanpata है उनकी जो capital होगी वो काफी fortified और secure होती थी permanent army होती थी mahajanpata आज के पास अपनी and functions of king राजा के function राजा का main income यही था tax collect करना ठीक है and यहाँ पे मतलब यही बताए जाता है कि राजा का main income यही है tax collect करो और अपने लोगों के रक्षा करो security provide करना how does inscription help in reconstruction of history so जो हमें inscriptions मिलते हैं उससे हम history को कैसे reconstruct कर सकते हैं so देखिए knowledge about the rulers and their achievements जो inscription है वो हमें बताते हैं rulers के बारे में हमें information मिलती है उनकी क्या achievements थी जैसे की प्रयाग परशस्ती हडीशेन की जो है वो हमें बहुत कुछ बताती है समंद्रगुप्त वगरा के बारे में and script and language of that time inscription से हमें ये पता चलता है उस time पे कौन सी script prevalent थी कौन सी language prevalent थी land grant and economic conditions कैसी थी क्या उस time पे कोई land grants वगरा होते थे ये हमें inscriptions बताते हैं वहां की economic condition कैसी होती थी ये हमें inscriptions बताते हैं और extent of the empire हमें inscription से ये भी पता चलता है कि कोई भी empire है वो कितनी दूर तक फैला हुआ था कितना उसका extent था and हमें ये भी पता चलता है कि किसी भी kingdom के अंदर social and religious condition कैसी है उस kingdom की so inscriptions हमें बहुत जादा help करते हैं जब हम history को reconstruct करने के लिए बैठते हैं आगे बढ़ते हैं what were the main features of moran administration so moran administration के main features क्या थे सबसे पहले अगर हम देखें so इसका जो administration था वो central था central administration का मतलब है king का सबसे ज़्यादा control होता था legislative के उपर executive के और judy sari के उपर main control जो है वो king का होता था actually he was the most powerful person in empire और पूरे empire में जो king होता था वो सबसे powerful person होता था फिर क्या है providence या provincial administration the empire was divided into many provinces जो empire था वो काफी सारे provinces में divided था governed by governors ठीक है जिनको govern कौन करता था गवर्नर्स करते थे local government होती थी थी भाई there was a committee of three members to maintain rules and regulations in partly putra so local government के भी हमें evidence मिलते हैं so existence of cabinet to give advice हमें ये भी मतलब मिलता है evidence की भाई cabinet हुआ करती थी sorry जिसमें ministers होते थे जो advice करते थे kings को कैसे administration को चलाना है पांच political centers थे ये मैंने आपको पीछे बताई दिये हैं आर्मी काफी जादा organized थी ठीक है a committee with six subcommittees ये हमें Megasthenes ने बताया था याद रखना और to spread धम महामात्र ठीक है and officers for the land revenue land revenue के अलग officers होते थे irrigation वगरा के लिए और इन सब के लिए अलग अफिसर्स थे जो इनको supervision में अपनी देखते थे सब कुछ strict laws होते थे काफी ज़्यादा administration में order system was set up law and order system काफी अच्छा था यहां का institution of spies was very strong and working effectively जो जासूस होते हैं जो spying का काम करते हैं वो भी काफी ज़्यादा अच्छे से effectively काम वो रहा था moral administration के अंदर so I hope आपको यह सारे इसके जो features है मैंने बताए हैं आपको अच्छे चा समझाए होंगे आगे बढ़ते हैं आप James Princip provided a new direction to Indian political history how so James Princip ने एक नई direction दी है Indian political history को क्योंकि उन्होंने दो scripts को decifer किया Brahmi को और खरोष्टी को ठीक है these inscriptions were used earliest inscriptions and coins so जो Brahmi खरोष्टी यह जादा तर जो है मैं देखने को मिलती है earliest inscriptions and coins के उपर he throws light on Morian ruler Ashoka so James Princip जो है वो Ashoka के बारे में जादा से जादा हमें बताते हैं the research of James Princip gave a new direction to Indian political history और James Princip ने जो research करी उनसे हमें हमारी Indian political history को एक new direction मिली और scholars Indian scholars भी और European scholars भी use the inscription and coins to draw information about major dynasties so James Princip का जो contribution है वो काफी जादा है ठीक है Indian political history को बनाने में आगे चलते हैं the inscription of land grants help us to understand rural society in ancient times yes so जो हमें land grants के inscriptions मिलते हैं it shows the relationship between the state and the farmers इससे पता चलता है state कितना जादा मदद करता था farmers को और hunters, fishermen, sculptures, sculptures and nomadic farmers were not under the control and many other such type of informations we have got so बहुत सारी चीज़े हमें ये भी जानने को मिलती है वहीं inscription से ही पता चलता है आगे बढ़ते हैं 16 महाजनपतास में से जो मदद है यही क्यों सबसे ज़्यादा most powerful महाजनपत था ये हमें अब देखना है so मदद was a very ancient kingdom काफी ancient kingdom है जो मदद है between the 6th and 4th centuries BC जो 6th and 4th centuries BC के बीच में it became the most powerful महाजनपता सबसे ज़्यादा powerful था because it had some special advantages over others इसके पास कुछ special advantages थे जो की औरों के पास नहीं थे जैसे की natural defense था इसके पास अपना इसके चारों तरफ hills की surrounding थी इसकी जो ancient capital राजग्रे है जिसको हम house of the king भी कहते हैं वो काफी ज़्यादा वहाँ पे defense अच्छा था later in the 4th century BC the capital was shifted to partly putr 4th century BC में capital जो है वो partly putr shift कर दी गई इसका agriculture काफी rich था काफी अच्छा fertile soil थी वहाँ पे agriculture production production काफी अच्छा था iron mines है बहुत ज़्यादा जैसे president में जार्खन वगरा आई है सब उस time पे मगद में ही आता था iron mines काफी जादा अच्छी थी ठीक है and accessible थी and resources मिल जाते थे tools वगरा बनाने के लिए weapons बनाने के लिए elephants जो की काफी important component था army का were found in the forest मगद के forest के अंदर elephants बहुत ही आसानी से मिल जाते थे cheap and convenient communication देखो जो communication था गंगा और उसकी tributaries से आप आ जा सकते थे ठीक है काफी cheap जो है communication हो जाता था काफी convenient रहता था then we have the point Buddhist and Jain writers who wrote about the मगद जो Buddhist and Jain writers है जिनोंने मगद के बारे में लिखा है the ambitious kings and their ministers who helped implement their policies Buddhist and Jain writers बताते हैं मगद के बारे में लिखते वे कि वहाँ के kings काफी ambitious थे उनके ministers help करते थे policies को कैसे implement करना है बिम्बी सार, आजात सत्तू, महापदमनंद ये कुछ ambitious जो है rulers थे, kings थे जो हमें देखने को मिलते हैं next question is why is 6th century BCE major turning point in early Indian history 6th century BCE ये जो है क्यों एक turning point था iron का use बढ़ने लगा था coins का development हो चुका था states का emergence हो रहा था और Buddhism and jainism जैसे नए religions का भी राइस हो रहा था that's why we say 6th century BCE was a major turning point in early Indian history what were strategies for increasing production agricultural production को बढ़ाने के लिए क्या strategies थी उस ताइम पे so one such strategy was the shift to plow agriculture which spread in fertile alluvial river valleys such as those of the Ganga and Cauvery भाई हल से agriculture करो काफी अच्छे से जो fertile जो alluvial valleys है आसपर जो fertile soil है जहां की काफी ज्यादा और वहाँ पे जो है गंगा वगरा के आसपास valleys के आसपास यह होने लगा agriculture इससे production बढ़ा और अर दा आयरें टिप्ड प्लॉशेर जो हल ओता था उसके आगे की जो टिप होती थी वो आयरें की थी ती जिससे क्या हो रहा था काफी अच्छे से यहां पे यूज हो रहा था इसका और production बढ़ता जा रहा था और while the iron plow share led to a growth in agricultural productivity productivity काफी increase होती है ग्रोथ होती है और another strategy adopted to increase agricultural production was the use of irrigation irrigation का use किया गया ताकि production बढ़े सिरफ rain के उपर हम depend ना रहे हैं irrigation के लिए canals थे, wells थे, ठीक है, tank होते थे and ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं जो कि agricultural production को बढ़ाने के लिए यूज होती थी और यह सबसे ज़्यादा important questions थे जो मैंने आपको करवाए हैं अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करना ना भूलें ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को like करें और comment box में आप ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसी लगी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जै हिंद जै भारत बहुत बहुत गन्यादा